दिल्ली हाई कोट ने कॉंग्रेस निता जैराम रमेश, पवन खेडा और नेट्टा डिसुजा को केंद्रिय मंत्री स्मृति इरानी की बेटी के गोवा के बार लाइसेंस विबाद मामले से समंधी ट्वीट तुरंध हटाने का निर्देश दिया है स्मृति इरानी ने दिल्ली हाई कोट में तीनों कॉंग्रेस नेताओ के खिलाब दिवानी मानहानी आचिका दायर की है इरानी ने दो करोड रुपए के हलजानी की मांग की है इरानी की आचिका में कहा गया है कि कॉंग्रेस नेताओं ने इरानी के 18 वर्षय बेटी जो इश इरानी पर गोवा में अवेद रुप से बार चलाने का आरूप लगाया था इन नेताओं ने इरानी पर आरूप लगाते होए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से उन्हें मंत्री मंडल से बरखास करने की मांग भी की थी इरानी ने तीनों नेताओं को लीगल नोटीस भेजा था लिगल नोटीस में कहा गया था कि अगर कॉंग्रेस नेता बिना शर्थ और स्पष्ट रूप से माफी नहीं मांगते हैं तथा अपने आरोप वापस नहीं लेते हैं तो इरानी उनके खिलाव दिवानी और आपराधिक कारेवाई शुरू करेंगी इरानी द्वारा भेज गए नोटीस में कहा गया था कि कॉंग्रेस नेताओं ने मंत्री की युवा वेटी पर हमला किया जो विश्व विद्यालय में प्रथम वर्ष की छात्रा है नोटीस में कहा गया था कि जोईश इरानी ने कभी भी कोई बार या कोई व्यवसाईक उद्य पंग भी तो मस्बूत होने चीए, जो देता है, Flywheel Aviation Academy. सब्सक्राइब करनाटिका बंक नागपुर.